ओम शांति, गुड मॉर्निंग। आज प्यारे बाबा की 9 अक्टूबर 2020 के महावाक्य हैं। मीठे बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, सवेरे सवेरे उठकर बाबा से मीठी मीठी बातें करो। विचार सागर मंथन करने के लिए सवेरे का टाइम बहुत अच्छा है। प्रश्न है, भक्त भी भगवान को सर्वशक्तिमान कहते हैं और तुम बच्चे भी कहते हो, लेकिन दोनों में अंतर क्या है? उत्तर है, वह कहते भगवान तो जो चाहे वो कर सकता है, सब कुछ उसके हाथ में है। लेकिन तुम बच्चे जानते हो हुँ? कि बाबा ने कहा है, मैं भी ड्रामा के बंधन में बांधा हुआ हूँ। ड्रामा सर्वशक्तिमान है। बाप को सर्वशक्तिमान इसलिए कहा जाता क्योंकि उनके पास सर्व को सदगति देने की शक्ति है। ऐसा राज्य स्थापन करते जिसे कभी कोई छीन नहीं सकता। ओम शांति। किसने कहा? बाबा ने। ओम शांति। अब ये किसने कहा? दादा ने। है ना? तो बाबा और दादा दोनों ने कहा, एक शिव बाबा ने, एक ब्रह्मा बाबा ने। अब तुम बच्चों ने यह पहचाना है, ऊंच ते ऊंच की महिमा तो बहुत भारी है। कहते हैं सर्वशक्तिमान है तो क्या नहीं कर सकते? अब ये भक्ति मार्ग वाले तो सर्वशक्तिमान का अर्थ बहुत भारी निकालते होंगे। बाप कहते हैं ड्रामा अनुसार सब कुछ होता है, मैं कुछ भी करता नहीं हूँ, मैं भी ड्रामा के बंधन में बांधा हुआ हूँ। सिर्फ तुम बाप को याद करने से सर्वशक्तिमान बन जाते हो, पवित्र बनने से तमो प्रधान से सतो प्रधान बन जाते हो। बाप सर्वशक्तिमान है, उनको सिखलाना होता है। बच्चे मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश हो जाएंगे, फिर सर्वशक्तिमान बन विश्व पर राज्य करेंगे। शक्ति नहीं होगी तो राज्य कैसे करेंगे? शक्ति मिलती है योग से, इसलिए भारत का प्राचीन योग बहुत गाया जाता है। तुम बच्चे नंबरवार याद कर और खुशी में आते हो। तुम जानते हो हम आत्माएं बाप को याद करने से विश्व पर राज्य प्राप्त कर सकते हैं। कोई की ताकत नहीं जो छीन सके।
ऊंचते ऊंच बाप की महिमा सब करते हैं, परंतु समझते कुछ भी नहीं है। एक भी मनुष्य नहीं जिसको ये पता हो कि यह नाटक है। अगर समझते हो कि नाटक है तो शुरू से अंत तक वह याद आना चाहिए, नहीं तो नाटक कहना ही रॉन्ग हो जाता है। कहते भी हैं यह नाटक है, हम पार्ट बजाने आए हैं, तो उस नाटक के आदि मध्य अंत को भी जानना चाहिए ना। यह भी कहते हम ऊपर से आते हैं, तब तो वृद्धि होती रहती है। सतयुग में तो थोड़े मनुष्य थे, इतनी सब आत्माएं कहाँ से आई, ये कोई समझते नहीं है कि यह अनादि बना बनाया अविनाशी ड्रामा है जो आदि से अंत तक रिपीट होता रहता है। तुम बाइस्कोप शुरू से अंत तक देखो, फिर दोबारा रिपीट करके अगर देखेंगे तो चक्र जरूर हूबहू रिपीट होगा, हम्म, जरा भी फर्क नहीं होगा। नहीं, जैसे जो पार्ट चला है वैसे ही चलेगा, फिर वैसे ही सब मकान बने हुए मिलेंगे, देखा शुरू में और फिर सब ध्वस्त हो गए, और दोबारा फिर देखो तो फिर वैसे ही बने दिखाई देंगे, है ना। तो बाप मीठे मीठे बच्चों को कैसे बैठ समझाते हैं, कितना मीठा बाप है बाबा, आप कितने मीठे हो बाबा। बस अभी तो हम चलते हैं अपने सुख धाम में। अभी यह मालूम पड़ा है कि आत्मा पावन बन जाएगी तो दूध भी वहाँ पावन मिलेगा। हम्म, श्रेष्ठाचारी माताएं बहुत मीठी होती हैं, समय पर बच्चे को आप ही दूध पिलाती हैं, बच्चे को रोने की दरकार नहीं होती। ऐसे ऐसे ये भी विचार सागर मंथन करना होता है। हाँ? ये बच्चों को भी देखो माताएं ध्यान रखती हैं, यहाँ तो कहीं पिलाती ही नहीं दूध है। हम्म? सुबह को बाबा से बातें करने में बड़ा मजा आता है। बाबा आप कितनी अच्छी युक्ति बताते हो श्रेष्ठाचारी राज्य स्थापन करने की। फिर हम श्रेष्ठाचारी माताओं की गोद में जाएंगे। अनेक बार हम ही उस नई दुनिया में, हाँ, नई सृष्टि में गए हैं। अभी हमारे खुशी के दिन आते हैं। ये खुशी की खुराक है, इसलिए गायन भी है। अतीन्द्रिय सुख पूछना हो तो गोप गोपियों से पूछो। अब हमको बेहद का बाप मिला है, हमको फिर से स्वर्ग का मालिक श्रेष्ठाचारी बनाते हैं।
कल्प कल्प हम अपना राज्य भाग्य लेते हैं, हार खाते फिर जीत पाते हैं। अभी बाप को याद करने से ही रावण पर जीत पानी है, फिर हम पावन बन जाएंगे। वहाँ लड़ाई दुख आदि का नाम नहीं, कोई खर्चा नहीं। भक्ति मार्ग में जन्म जन्मांतर कितना खर्च किया, कितने धक्के खाए, कितने गुरु किए। अब फिर आधा कल्प हम कोई गुरु नहीं करेंगे, शांति धाम सुख धाम जाएंगे। बाप कहते हैं तुम सुख धाम के राही हो, अब दुख धाम से सुख धाम में जाना है। वाह हमारा बाबा कैसे हमको पढ़ा रहे हैं। हमारा यादगार भी यहाँ है, ये तो बड़ा वंडर है। इस दिलवाड़ा मंदिर की तो अपरंपार महिमा है। अभी हम राजयोग सीखते हैं, उसका यादगार तो जरूर बनेगा ना। ये हूबहू हमारा यादगार है। बाबा मम्मा और बच्चे बैठे हैं, नीचे योग सीख रहे हैं, ऊपर में स्वर्ग की राजाई है। झाड़ में भी कितना क्लियर है, है ना। कल वृक्ष का चित्र देखे, बाबा ने कैसे साक्षात्कार कराए, फिर चित्र बैठ बनवाए। बाबा ने ही साक्षात्कार कराया और फिर करेक्ट भी किया। कितना वंडर है, सारी नई नॉलेज है। किसको भी इस नॉलेज का पता नहीं है। हाँ, बाप ही बैठकर समझाते हैं। मनुष्य कितना तमो प्रधान बनते जाते, मनुष्य सृष्टि बढ़ती जाती है, भक्ति भी वृद्धि को पाते पाते तमो प्रधान बनती जाती है। यहाँ अब तुम सतो प्रधान बनने का पुरुषार्थ करते हो। गीता में भी अक्षर है मन मना भव। सिर्फ यह नहीं जानते कि भगवान कौन है। अब तुम बच्चों को सवेरे सवेरे उठकर विचार सागर मंथन करना है कि मनुष्यों को भगवान का परिचय कैसे दें। भक्ति में भी मनुष्य सवेरे सवेरे उठकर कोठी में बैठ भक्ति करते हैं। वो अभी विचार सागर मंथन हुआ ना। अभी तुमको ज्ञान का तीसरा नेत्र मिलता है। बाप तीसरा नेत्र देने की कथा सुनाते हैं, इसको ही फिर तीजरी की कथा भी कहा जाता है। हम्म, तीजरी की कथा, अमर कथा, सत्यनारायण की कथा भी मशहूर है ना। तो यही तीसरा नेत्र मिलने की कथा कहे, हाँ, तीसरा अमर कथा कहे या सत्यनारायण की कथा कहे, जो चौरासी जन्मों की कहानी है, इसी को सब कहते हैं, है ना। <clears throat> तो तीनों ही कथा बाबा देखो सुना रहा है। ज्ञान मुरली ही हमारी तीनों कथाएं हैं।
सुनाने वाला एक ही बाप है जो फिर भक्ति मार्ग में चलती है। ज्ञान से तुम बच्चे सॉल्वेंट बनते हो ना, साहूकार बन जाते हैं। इसलिए देवताओं को पदमपति कहते हैं। देवताएं बहुत धनवान पदमपति बनते हैं। कलयुग को भी देखो और सतयुग को भी देखो, रात दिन का फर्क है। बाबा ने कहा सारी दुनिया की सफाई होने में टाइम लगता है ना, ये बेहद की दुनिया है। भारत है ही अविनाशी खंड, यह कभी प्रायः लोप होता नहीं है। प्रायः लोप माना उसकी निशानियां रहती हैं, कुछ ना कुछ, पूरा नहीं विनाश होता। जैसे मूर्तियां आज विद्यमान है लेकिन देवताएं कहाँ गए, तो यादगार है। प्रायः लोप माना एकदम लुप्त नहीं हुआ, कुछ उसकी निशानियां बची रहती। एक ही खंड रहता है आधा कल, फिर और खंड इमर्ज होते रहते नंबरवार। तो भारत खंड अविनाशी है। तो भारत है ही अविनाशी खंड, ये कभी प्रायः लोप होता नहीं, एक ही खंड रहता है आधा कल्प, फिर और खंड इमर्ज होते रहेंगे, है ना। तुम बच्चों को कितना ज्ञान मिलता है, बोलो वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी कैसे चक्र लगाती है, आकर समझो। प्राचीन ऋषि मुनियों का भी कितना मान है, परंतु वह भी सृष्टि के आदि मध्य अंत को नहीं जानते, वह हठ योगी हैं। हाँ, बाकी उनमें पवित्रता की ताकत है जिससे भारत को थमाते हैं, नहीं तो भारत पता नहीं क्या हो जाता। मकान को पोची आदि लगाई जाती है ना तो शोभा होती है। हाँ, पोची माना वाइट वॉश कराया, उसको रिपेयरिंग करा दिया तो फिर से सुंदर लगने लगता है। भारत महान पवित्र था, अब वही पतित बना है। वहाँ तुम्हारा सुख भी बहुत समय चलता है, तुम्हारे पास बहुत धन रहता है। तुम भारत में ही रहते थे, तुम्हारा राज्य था, कल की बात है। फिर बाद में अन्य धर्म आए हैं, उन्होंने आकर कुछ सुधार कर अपना नाम बाला किया है। अब वह भी तमो प्रधान बन गए हैं। अब तुम बच्चों को कितनी खुशी होनी चाहिए। ये सब बातें नए को नहीं सुनानी है। पहले पहले तो बाप की पहचान देनी है। बाप का नाम, रूप, देश, काल जानते हो। ऊंच ते ऊंच बाप का पार्ट तो मशहूर होता है ना। अभी तुम जानते हो वह बाप ही हमको डायरेक्शन दे रहे हैं।
तुम फिर से अपनी राजधानी स्थापन कर रहे हो। तुम बच्चे मेरे मददगार हो, तुम पवित्र बनते हो। तुम्हारे लिए पवित्र दुनिया जरूर स्थापन होनी है। तुम यह लिख सकते हो कि पुरानी दुनिया बदल रही है, फिर यह सूर्यवंशी चंद्रवंशी राज्य होगा, फिर रावण राज्य होगा। चित्रों पर समझाना बहुत मीठा लगता है। इनमें तिथि तारीख सब लिखा हुआ है। भारत का प्राचीन राजयोग माना याद। याद से विकर्म विनाश होते हैं और पढ़ाई से स्टेटस मिलती है। दैवी गुण धारण करने हैं। हाँ, इतना जरूर है माया के तूफान आएंगे। सवेरे उठकर बाबा से बातें करना बड़ा अच्छा है। भक्ति और ज्ञान दोनों के लिए ये टाइम अच्छा है, है ना। भक्ति भी सुबह सुबह करते, दिन में तो फिर अपना काम काज रहता है। मीठी मीठी बातें करनी चाहिए। अभी हम श्रेष्ठाचारी दुनिया में जाएंगे। बूढ़ों के दिल में तो ये रहता है ना कि हम ये शरीर छोड़ गर्भ में जाएंगे। बाबा कितना नशा चढ़ाते हैं। ऐसी ऐसी बातें बैठ करो तो भी तुम्हारा जमा हो जाए। शिव बाबा हमको नर्कवासी से स्वर्गवासी बना रहे हैं। पहले पहले हम आते हैं, सारा ऑलराउंड पार्ट हमने बजाया है। अब बाबा कहते इस छीछी चोले को छोड़ दो, देह सहित सारी दुनिया को भूल जाओ। यह है बेहद का संन्यास। बाबा ने कहा ये भी है, ये बेहद का संन्यास है ना, पूरी दुनिया को बुद्धि से भूलने की बात आती है। वहां भी तुम बूढ़े होंगे तो साक्षात्कार होगा। हम बच्चा बनते हैं, खुशी होती है। बचपन तो सबसे अच्छा है। ऐसे ऐसे सवेरे सवेरे बैठकर विचार सागर मंथन करना है। पॉइंट्स निकलेंगी तो तुमको खुशी होगी। खुशी में घंटा डेढ़ घंटा बीत जाता है। देखो जितनी प्रैक्टिस होती जाएगी उतनी खुशी बढ़ती जाएगी, बहुत मजा आएगा। और फिर घूमते फिरते याद करना है। फुर्सत बहुत है। हाँ, विघ्न पड़ेंगे इसमें कोई शक नहीं। धंधे में मनुष्य को नींद नहीं आती है, सुस्त लोग नींद करते हैं। तुम जितना हो सके शिव बाबा को ही याद करते रहो। तुमको बुद्धि में रहता है शिव बाबा के लिए हम भोजन बनाते हैं, शिव बाबा के लिए हम यह करते हैं।
भोजन भी शुद्धि से बनाना है, ऐसी चीज ना हो जिससे खिटपिट हो जाए। बाबा याद भी करते हैं, हाँ, खुद भी देखो बाबा याद करते तो बच्चों को भी याद करना है ना। भंडारे में ऐसी कोई गड़बड़ चीज नहीं बनाओ जो फिर हाँ अपने दिल में भी खिटपिट हो जाए, परिवार में भी खिटपिट हो जाए। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार नमस्ते और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। बेहद दिल से प्यारे बाबा का शुक्रिया। आज धारणा के लिए मुख्य सार है। बाबा ने कहा, फर्स्ट पॉइंट है, सवेरे सवेरे उठकर बाबा से मीठी मीठी बातें करनी है। रोज खुशी की खुराक खाते हुए अतीन्द्रिय सुख का अनुभव करना है। सेकंड पॉइंट है, सतयुगी राजधानी स्थापन करने में बाप का पूरा मददगार बनने के लिए पावन बनना है। याद से विकर्म विनाश करने हैं और भोजन भी बहुत शुद्धि से बनाना है, है ना। कोई ऐसी गड़बड़ चीज नहीं बनानी। नहा धो के साफ सुथरा है रसोई बना के फिर भोजन बनाए प्यार से कि हम शिव बाबा के लिए भोग बना रहे हैं। तो खाने वाले का मन भी चित्त भी एकदम शुद्ध हो जाए। और आज का वरदान है स्वस्थिति द्वारा परिस्थितियों पर विजय प्राप्त करने वाले संगम युगी विजयी रत्न भव। बाबा ने कहा परिस्थितियों पर विजय प्राप्त करने का साधन है स्वस्थिति। यह देह भी पर है, स्व नहीं। स्वस्थिति व स्वधर्म सदा सुख का अनुभव कराता है और प्रकृति धर्म अर्थात पर धर्म या देह की स्मृति किसी न किसी प्रकार के दुख का अनुभव कराती है। तो जो सदा स्व स्थिति में रहता है वह सदा सुख का अनुभव करता है। उसके पास दुख की लहर आ नहीं सकती। वह संगम युगी विजयी रत्न बन जाते हैं। और आज का स्लोगन है, परिवर्तन शक्ति द्वारा व्यर्थ संकल्पों के बहाव का फोर्स समाप्त करो। है ना, जो वेस्ट थॉट चल रहा है उसको क्या करना, परिवर्तन कर दो। हाँ, वेस्ट से अपना बेस्ट बना दो।
और आज मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य हैं। मम्मा ने कहा, इस अविनाशी ईश्वरीय ज्ञान प्राप्त करने के लिए कोई भी भाषा सीखनी नहीं पड़ती है। अपना जो ईश्वरीय ज्ञान है वो बड़ा ही सहज और मीठा है। इससे जन्म जन्मांतर के लिए कमाई होती जाती है। यह ज्ञान इतना सहज है जो कोई भी महान आत्मा, अहिल्या जैसी पत्थर बुद्धि, कोई भी धर्म वाला बालक से लेकर वृद्ध तक कोई भी प्राप्त कर सकता है। देखो, इतना सहज होते भी दुनिया वाले इस ज्ञान को बहुत भारी समझते हैं। कोई समझते हैं जब हम बहुत वेद शास्त्र उपनिषद पढ़कर बड़े बड़े विद्वान बने, उसके लिए फिर भाषा सीखनी पड़े, बहुत हठ योग करें तभी प्राप्ति हो सकेगी। लेकिन यह तो हम अपने अनुभव से जान चुके हैं कि यह ज्ञान बड़ा ही सहज और सरल है, क्योंकि स्वयं परमात्मा पढ़ा रहे हैं। इसमें ना कोई हठ क्रिया, ना जप तप, ना शास्त्रवादी पंडित बनना, ना कोई इसके लिए संस्कृत भाषा सीखने की जरूरत है। यह तो नेचुरल आत्मा को अपने परमपिता परमात्मा के साथ योग लगाना है। भल कोई इस ज्ञान को ना भी धारण कर सके तो भी सिर्फ योग से भी बहुत फायदा होगा, है ना। बाबा ने क्या कहा? मम्मा ने कहा भले इस ज्ञान को कोई नहीं भी समझ सकता, मानो धारणा नहीं होती, याद नहीं कर सकते ज्ञान की पॉइंट, सिर्फ योग भी लगावे तो भी बहुत फायदा होगा। इससे एक तो पवित्र बनते जाएंगे और दूसरा फिर कर्म बंधन भस्मीभूत होते हैं और कर्मातीत बनते हैं। इतनी ताकत है इस सर्वशक्तिमान परमात्मा की याद में। भल वो अपने साकार ब्रह्मातन द्वारा हमें योग सिखला रहे हैं, परंतु याद फिर भी डायरेक्ट उस ज्योति स्वरूप शिव परमात्मा को करना है। उस याद से ही कर्म बंधन की मैल उतरेगी। अच्छा, ओम शांति। आज अव्यक्त इशारे की नाइन्थ पॉइंट है। बाबा ने कहा जैसे भविष्य में जैसा समय होगा वैसी ड्रेस चेंज करेंगे। हर समय के कार्य की ड्रेस और श्रृंगार अपना अपना होगा। वहाँ स्थूल ड्रेस चेंज करेंगे और यहाँ जैसा समय जैसा कार्य वैसा स्मृति स्वरूप। मानो अमृत बेले का समय है तो विशेष बच्चों के प्रति सर्वशक्तिवान के वरदान का, सर्व अनुभवों के वरदान का, बाप समान शक्तिशाली लाइट हाउस माइट हाउस स्वरूप में स्थित होने का मेहनत कम और प्राप्ति अधिक होने का गोल्डन समय है। उस समय मास्टर बीज रूप वरदानी स्वरूप की स्मृति रहे। तो जैसा समय वैसा स्मृति स्वरूप रहने से समर्थी स्वरूप बन जाएँगे। हम्म। तो समर्थी माना शक्ति आ जाएगी, जैसा समय वैसा अपना स्वरूप बना लो। अच्छा, ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।